Hello and welcome to UGC NET Literary Sphere. So guys, आज की ये जो वीडियो है, इस वीडियो में हम Assistant Professor की कुछ vacancies हैं जिनको डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले एडवर्टीजमेंट नंबर आप देख लें। एडवर्टीजमेंट नंबर है three zero double five nine. Again repeat कर देती हूँ, three zero double five nine. ये जो है ये आपके एडवर्टीजमेंट नंबर रहने वाला है। कॉलेज का नाम देख लेते हैं जहाँ पर vacancies आई हैं। तो कॉलेज का नाम है Baba Banda Bahadur College of Education, जो कि Faridkot में पड़ता है। और ये जो कॉलेज है ये पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला से एफिलिएटेड कॉलेज है। तो मैं एक चीज़ आपको पहले ही बता देती हूँ कि ये जो कॉलेज है ये एक बीएड कॉलेज है और यहाँ पर आपको बीएड क्लासेस को ही पढ़ाना है। तो उसके रिगार्डिंग जो भी vacancies है वो अब हम देख लेते हैं। Assistant Professor की टोटल यहाँ पर सिक्स vacancies दिखा, दिखाई गई हैं। सबसे पहले तो education सब्जेक्ट में टोटल थ्री vacancies हैं। इसके अलावा assistant professor in pedagogy subjects, pedagogy subjects कौन से हैं, जैसे कि आपका सोशल साइंस है, सोशल साइंस की एक वैकेंसी है, कॉमर्स की एक वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी एंड इसके अलावा मैथमेटिक्स की भी एक पोस्ट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। तो इस तरह से टोटल सिक्स vacancies हैं Assistant Professor की। नेचर ऑफ जॉब की अगर हम बात करें तो ये आपकी permanent vacancies इन्होंने बताई हैं और जो भी आपकी सैलरी रहेगी वो आपकी as per Punjabi university norms ही रहने वाली है। तो ये हो गया सब्जेक्ट्स जिनमें vacancies आई हुई हैं। अब हम मैं आपके साथ जो न्यूज़पेपर में एडवर्टीजमेंट इनकी आई थी वो भी शेयर कर लेती हूँ। वहाँ पर काफ़ी हद तक चीज़ें सेम बताई गई हैं। सबसे पहले तो बताया गया है कि किस सब्जेक्ट में कितनी vacancies है। इसके बाद इन्होंने लिखा है कि जो भी आपकी सैलरी होगी, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होगी और जो रिजर्वेशन होगी कैटेगरीज के लिए, जैसे कि S C, B C, S T and others, वो यूजीसी और एनसीटीई और पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला और Punjab गवर्नमेंट के रूल्स के अकॉर्डिंग ही रहने वाली है। आगे इन्होंने बताया है कि आपने अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना होगा, पंजाबी यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट जो है college jobs dot Punjabi university dot A C dot in, आपने यहाँ पर जाना है और यहाँ पर जाकर आपने ऑनलाइन अप्लाई करना है। ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद आपको कॉलेज में भी अप्लाई करना ज़रूरी है। तो आप लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आपको एक कॉन्टैक्ट नंबर प्रोवाइड किया गया है zero one six three nine two five three zero two six. तो ये जो कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है, आप इस कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉल करके भी पता कर सकते हैं कि कॉलेज में आपने कैसे अप्लाई करना है, because advertisement में कहीं भी आपको स्पेसिफिकली मेंशन नहीं किया गया कि आपने कॉलेज के लिए कैसे अप्लाई करना है। दो ही तरीके होते हैं, तीन तरीके होते हैं कॉलेज में अप्लाई करने के। या तो आप बाय हैंड अपने जो एप्लीकेशन है वो कॉलेज में सबमिट करा के आ सकते हैं। अगर आप लोग थोड़ा दूर से हैं तो आप लोग अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं, जैसे कि आपका रिज्यूमे हो गया, आपके जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो सब आप उन्हें बाय पोस्ट भी सेंड कर सकते हैं। और थर्ड तरीका ये होता है कि आप उनको मेल कर सकते हैं।
तो एक बार आप कंफर्म कर लें कि उन वो किस तरीके से कन्वीनियंट मानते हैं कि आपको कैसे अप्लाई करना चाहिए। अगर आप लोगों की नंबर कनेक्ट नहीं होता है तो इन दैट केस आप लोग उन्हें यू नो कॉलेज एड्रेस पर जो अपने डॉक्यूमेंट्स हैं वो सेंड कर सकते हैं, तो आपका जो कॉलेज के लिए एप्लीकेशन जो है वो कंसीडर की जाएगी। एक चीज़ मैं आपको पहले ही बता देती हूँ कि कॉलेज में और यूनिवर्सिटी पोर्टल पर दोनों जगह अप्लाई करना कंपलसरी होगा। अगर आप एक भी जगह अप्लाई नहीं करते हैं तो आपकी जो एप्लीकेशन है वो ऑटोमेटिकली रिजेक्ट समझी जाएगी। तो दोनों जगह से याद से ज़रूर अप्लाई करें। अब हम सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्कस कर लेते हैं, वो है कि लास्ट डेट क्या रहेगी इन vacancies के लिए अप्लाई करने की। तो जो आपकी लास्ट डेट है वो 24 मई 2024 रहने वाली है, मतलब कि 24 मई 2024 आपकी लास्ट डेट रहेगी इन vacancies के लिए अप्लाई करने की। तो जल्द से जल्द आप लोग अप्लाई कर लीजिएगा। सो, आज के वीडियो में बस इतना ही है। I hope you find this video helpful and if this video is helpful for you don't forget to like, share and subscribe, and for more such videos do subscribe the channel. Thank you.